नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। बता दें कि जिस तरह से bihar में लगातार बढ़ते कोरोना की बात कर ले और साथ ही साथ bihar के पूर्व शिक्षा मंत्री Mewalal Chaudhary और जदयू से जो विधायक थे उनके आज सुबह साढ़े चार बजे निधन हो गई। आपको बता दें कि उनका रिपोर्ट लेट से आया, इस वजह से उनकी जान चली गई। अगर रिपोर्ट समय से आ गई होती तो आज शायद Mewalal Chaudhary हमारे बीच होते और उनकी जो रिपोर्ट लेट से आए इस कारण जो है इलाज में भी लेट हुआ और उनकी आज जान जो है राजधानी patna के पारस हॉस्पिटल में सुबह के साढ़े चार बजे उनका निधन हो गया। जिसके बाद लगातार विपक्ष के द्वारा बात कर ले तो विपक्ष लगातार तंज कस रहा है कि जिस तरह से जब एक विधायक की जान चली गई, एक जनप्रतिनिधि की जान चली गई, तो आम जनता का तो सोचने लायक हाल है कि क्या कुछ होगा। आपको विस्तार से बताते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या हुआ है। Bihar में कोरोना ने कोहराम मचा दिया है और सुशासन की सरकार स्वास्थ्य व्यवस्था देने में एक बार फिर से फेल साबित हो गई है। अमूमन bihar में ऐसा ही होता है, जब आपदा आती है तो सरकार चादर तान सोई रहती है। आपदा से आम लोग जब त्राहिमाम कर उठते हैं तब जाकर सरकार की नींद खुलती है और इसके बाद शुरू होता है अफसरों और नेताओं का हाई लेवल दिखावा। चाहे patna में जलजमाव का विपदा हो या मुजफ्फरपुर में चमकी बुखार या फिर हो कोरोना, bihar सरकार समय से पहले सचेत नहीं होती है। सब कुछ लुट जाने के बाद सिस्टम नींद से जागता है, तब तक काफ़ी देर हो चुकी होती है। कोरोना के इस महामारी में भी एक बार फिर से वही इतिहास दोहराई गई। कोरोना संक्रमण की रफ्तार के आगे सरकार की कथाकथित तैयारी एक बार फिर से धरी की धरी रह गई है और मरीज बिना इलाज के मर रहे हैं। चौबारों ओर त्राहिमाम और सरकार झूठी दलीलें दे रही है। जिलों की बात छोड़िए, राजधानी patna के हॉस्पिटल में बेड, ऑक्सीजन और सुई नहीं है। अब तो खास लोग नीतीश सरकार की लापरवाही की भेंट चढ़ रहे हैं। नीतीश कैबिनेट में एक दिन के विवादित मंत्री और जदयू के वर्तमान विधायक Mewalal Chaudhary सिस्टम की भेंट चढ़ गए। कोरोना से आज Mewalal Chaudhary की मौत हो गई। मौत के साथ ही bihar की स्वास्थ्य व्यवस्था की पोल भी खुल गई। जदयू विधायक की मौत के बाद सीएम नीतीश ने दुख जताया और राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार करने का ऐलान किया है। अब जो जानकारी निकलकर सामने आ रही है कि उसके अनुसार Mewalal Chaudhary की कोरोना जांच की रिपोर्ट अगर समय से मिल गया होता तो शायद उनकी जान बच सकती थी, लेकिन उनका आरटीपीसीआर जांच की रिपोर्ट काफ़ी देर से आई, जिसकी वजह से अस्पताल में उन्हें भर्ती किया जा सके। Mewalal Chaudhary की मौत के बाद उनके निजी सहायक शुभम ने नीतीश सरकार के कोरोना की कथाकथित तैयारियां की पोल खोल दी। विधायक के निजी सहायक की माने तो कोरोना जांच की रिपोर्ट समय से नहीं मिलने की वजह से उनकी मौत हो गई। अगर जांच रिपोर्ट समय से मिल जाता तो शायद अस्पतालों में। तो जिस तरह से कोरोना की रिपोर्ट आने में देर हुई और Mewalal Chaudhary की जान चली गई, तो कहीं ना कहीं यह जो सवाल है वो सिस्टम पे यह सवाल उठता है कि आखिर जब सरकार तमाम तरह की दलीलें दे रही है कि रिपोर्ट जो है वो सब कुछ सिस्टम सही करा दिया गया, तो फिर यह जो रिपोर्ट लेट से पहुंची, उनकी रिपोर्ट लेट आई, तो आज Mewalal Chaudhary सिस्टम के भेंट चढ़ गए। इसका खामियाजा जिस तरह से बात कर ले तो सरकार पर यह सवाल सीधे सीधे उठाता है कि जब जनप्रतिनिधि का ये हाल है तो आम जनता क्या का क्या हाल होगा। और भी अपडेट्स देंगे बने News4Nation के साथ। अपना ख्याल खुद ही रखें। नमस्कार।